Hello everyone, good morning to all, welcome back to my channel. I am Pooja और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 21 और 22 अप्रैल के current affairs. 21st of April को हमारा current affairs नहीं हुआ था क्योंकि हमने डिस्कस किया था weekly current affairs. I hope आपने देखा होगा और 40 क्वेश्चन का एक क्विज था और वो भी आपने अटेंड डेफिनेटली किया होगा। ठीक है, अगर नहीं देखा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, प्लेलिस्ट में आपको वीकली current affairs मिल जाएगा जहां हमने 13 से लेकर 20 अप्रैल तक के सारे इवेंट्स को शॉर्ट में डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, अब daily current affairs morning 8 AM पर डेली हो रहा है और ये आपके सभी के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यूट्यूब पे जो भी क्लासेस होती हैं, daily current affairs, weekly current affairs या फिर मंथली कंपाइलेशन या और आपकी SSc की क्लासेस, इन सब की पीडीएफ अवेलेबल होती है हमारे टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम से आप इजीली पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। कल मैंने एक और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया था और वो वीडियो था SSC CGL, SSC CGL 2023 के सभी शिफ्टों में आए हुए साइंस के क्वेश्चंस विथ एक्सप्लेनेशन। तो आप उस वीडियो को देखिएगा, आपको देखकर पता चलेगा कि कितनी अधिक मात्रा में एनिमल एंड प्लांट किंगडम से क्वेश्चंस आए हुए हैं। मतलब इस पर्टिकुलर टॉपिक को आपको कितना डीपली स्टडी करना है। बहुत जल्दी हम थ्योरी भी पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। बस मैं वो वेट कर रही हूँ मेरे बोर्ड आने का। जैसे बोर्ड आता है उसके बाद हम अपनी थ्योरी क्लासेस को शुरू करेंगे। तो हिस्ट्री को और साइंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले हिस्ट्री और साइंस को खत्म करते हैं, उसके बाद हम पॉलिटी एंड ज्योग्राफी पे काम करेंगे, क्योंकि सब कुछ एक साथ लेके चलना डिफिकल्ट हो जाएगा, इसलिए हम दो दो सब्जेक्ट पे ही साथ में काम कर पाएंगे। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं आज का इंपॉर्टेंट डे। तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड अर्थ डे। ठीक है, एक महीने पहले जाइए, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को हमने क्या सेलिब्रेट किया था? वर्ल्ड वाटर डे भी सेलिब्रेट किया था। अब थीम क्या है? तो वर्ल्ड अर्थ डे की थीम है प्लेनेट वर्सेस प्लास्टिक। यहाँ पर अर्थ डॉट ओ आर जी का एक टारगेट है कि हमें 60% तक प्लास्टिक प्रोडक्शन को रिड्यूस करना है 2040 तक। Sixty percent twenty, sixty percent twenty forty तक प्लास्टिक हमको रिड्यूस करना है उसके मैन्युफैक्चर या उसके प्रोडक्शन पे। ठीक है, अब ये जो वीडियो है अगर आपको पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। आप जिस भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं कृपया करके लिंक को शेयर करें और लाइक बटन पे क्लिक करना नहीं भूलेंगे। वीडियो के एंड में बहुत सारे एमसीक्यू हैं और एक क्वेश्चन ऑफ द डे भी है जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। रिप्लाई भी मैं आपको वहीं कर दूंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन जो न्यूज़ में है, देन हम National News पे बात करेंगे। ठीक है, उसके बाद कुछ बैंकिंग न्यूज़ है वो हम देखेंगे, फिर हम इंटरनेशनल न्यूज़ पे बात करेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे वासुकी पे। आप लोगों ने वासुकी के बारे में तो सुना होगा, जो भगवान शंकर के गले में सांप होता है उसका नाम ही वासुकी है। अभी क्यों न्यूज़ में है हम वो भी देखेंगे। क्लियर? तो काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पर्सन है जिनका नाम है नलिन प्रभात और इन्हें मतलब हमारा जो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड है उसके डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। ठीक है, इसके अलावा आप एक और नाम यहाँ देख पाएंगे सपना तिवारी का। तो सपना तिवारी को स्पेशल डायरेक्टर बनाया गया है आईबी मतलब इंटेलिजेंस ब्यूरो में। ठीक है, तो Nalin Prabhat appointed as the director general of national security guard. National security guard का फॉर्मेशन 1986 में हुआ था और ये जो बॉडी है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर, गृह मंत्रालय के अंदर काम करती है। ठीक है, ओके, इनका काम क्या है? Counter terrorism and counter hijack forces operate करना। अभी जो नलिन प्रभात है वो एडिशनल डायरेक्टर थे सीआरपीएफ मतलब आपके central force, central reserve police force में, जम्मू एंड कश्मीर में, और अब ये एनएसजी के डायरेक्टर जनरल बन गए हैं और इन्होंने सक्सीड किया है किसे? Daljit Singh Chaudhary. Actually Daljit Singh Chaudhary director general नहीं थे, इनके पास बस एडिशनल चार्जेस थे, इनके पास एडिशनल चार्जेस थे एनएसजी का। इनका टेन्योर 2028, थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2028 तक इनका टेन्योर रहने वाला है। ठीक है, इसके अलावा जो कमेटी ऑफ द कैबिनेट है इन्होंने सपना तिवारी को स्पेशल डायरेक्टर भी अपॉइंट किया है इंटेलिजेंस ब्यूरो में, और इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर कौन है? तपन कुमार है। अब एनएसजी का अपना एक मोटो है, मोटो का नाम है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। ओके, अगले पर्सन ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है, हम बात कर रहे हैं वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी के बारे में। अभी ये हमारे वाइस चीफ है, नेवल वाइस चीफ है, नाम है दिनेश के त्रिपाठी। अब इनको chief of naval staff appoint किया जा रहा है। तो हमारे जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ होंगे वो कौन होंगे? दिनेश के त्रिपाठी होंगे। और इनका टेन्योर थर्टीथ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होगा, थर्टीथ ऑफ अप्रैल 2024। ये किसे सक्सीड करेंगे, किसको रिप्लेस करेंगे? तो आंसर हो जाएगा अभी हमारे जो chief of the naval staff है आर हरि कुमार, आर हरि कुमार को रिप्लेस करेंगे। दिनेश के, दिनेश के त्रिपाठी को कई सारे अवार्ड भी मिल चुके हैं, जैसे कि परम विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल या आपका नौसेना मेडल, ये सारे मेडल्स भी इनको मिल चुके हैं। नेक्स्ट बात करेंगे धन लक्ष्मी बैंक, जिसका फॉर्मेशन 1927 में केरला में हुआ था। ठीक है, तो धन लक्ष्मी बैंक के न्यू चीफ या नए सीईओ अपॉइंट हो गए हैं, नाम है अजीत कुमार, और ये अप्रूवल किसने दिया है? आरबीआई। तो recently reserve bank of India ने अजीत कुमार केके को managing director and chief executive officer appoint किया है धन लक्ष्मी बैंक का। कुछ समय पहले कुछ और इंपॉर्टेंट बैंकिंग से रिलेटेड अपॉइंटमेंट्स हुई थी जो हमने डिस्कस की थी। फॉर एग्जाम्पल हमने डिस्कशन किया था सीईओ ऑफ भारत पे, तो 2018 में भारत पे का फॉर्मेशन होता है और इसके सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? नलिन नेगी। ठीक है, नलिन नेगी आपको सीईओ देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे additional director Suryoday small finance bank के कौन है? तो दीपक कुमार शर्मा को बनाया गया है।
अब बात कर लेते हैं इंटेल के बारे में। आप लोगों ने इंटेल के बारे में ज़रूर सुना होगा, ये चिप मेकर कंपनी है, ठीक है, जिसका हेड ऑफिस आपको कैलिफोर्निया में देखने को मिलता है और इसके जो चेयरमैन है उनका नाम है ओमर इशराक, ठीक है। अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इंटेल का जो इंडिया का बिजनेस है, तो रीजनल बिजनेस हेड इंडिया में किसे अपॉइंट किया गया है? संतोष विश्वनाथन को अपॉइंट किया है। तो computer chip maker Intel announce Santosh Viswanathan head the Indian region business as a managing director. तो संतोष विश्वनाथन इंडिया के बिजनेस को हेड करेंगे, ठीक है, इंटेल ने अपॉइंटमेंट किया है। अब बात करेंगे H D F C life insurance के बारे में। So H D F C life insurance के अगर हम देखेंगे चेयरमैन, तो चेयरमैन थे दीपक पारेख। आपने इनका नाम डेफिनेटली सुना होगा। दीपक पारेख को 2006 में पद्म विभूषण अवार्ड भी दिया जा चुका है, ठीक है। तो दीपक पारेख ने स्टेप डाउन कर दिया है, रेजिग्नेशन दे दिया है और अब उनकी जगह रिप्लेस कौन करेंगे इन्हें? तो केकी मिस्त्री इन्हें रिप्लेस करेंगे। तो Deepak Parekh resign from the post of chairman and non executive director of HDFC life insurance और इनको रिप्लेस करेंगे के के मिश्री मिस्त्री, ठीक है, के के मिस्त्री इनका नाम है, के के मिस्त्री। नेक्स्ट है, this is important news for us. Recently world silver survey 2024 report को रिलीज किया गया। इस रिपोर्ट में बताया गया कि वेदांता ग्रुप की जो कंपनी है Hindustan Zinc becomes the third largest global producer of silver. तो हिंदुस्तान जिंक की जो कंपनी है ना, ये वर्ल्ड की second largest zinc producer company है और वर्ल्ड की third largest silver producing company बन गई है according to the world silver survey report, ठीक है। ये वेदांता ग्रुप की कंपनी है, इतना हमें क्लियर है। ऐसा बताया गया कि हिंदुस्तान जिंक ने ईयर बाय ईयर 5% ग्रो किया है, ओके। अब हिंदुस्तान जिंक के अंदर कई सारे माइंस आते हैं जिनका ये माइनिंग करने का काम करते हैं। तो आपको राजस्थान में एक माइन देखने को मिलेगी जिसका नाम है सिंदेश्वर खुर्द माइन, ठीक है, और ये वर्ल्ड की second largest silver producing mine बन गई है, ओके, ठीक है। इसके अलावा एक और बात इन्होंने कही है, क्या यहाँ पे जो पंतनगर सिल्वर रिफाइनरी है उसको recently London bullion market association certification दिया गया है। ये सर्टिफिकेशन ये बताता है कि आपके जो प्रोडक्ट हैं वो 99.99% प्योर सिल्वर है। अब हिंदुस्तान जिंक का प्रोडक्शन कितना रहा है, तो आंसर है 746 मेट्रिक टन आपको प्रोडक्शन देखने को मिलेगा। हिंदुस्तान जिंक के चेयरमैन कौन है? प्रिया अग्रवाल आपको मिल जाएंगी। डन, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है PEN मतलब पर्सनल एजुकेशन नंबर। तो PEN to be mandatory for student. तो यहाँ पर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने रिसेंटली कहा है कि जो हमारा एकेडमिक ईयर है 24-25, उसमें हर एक स्टूडेंट के लिए जो PEN है वो मैंडेटरी होगा, कंपलसरी होगा। हर एक व्यक्ति के पास, हर एक स्टूडेंट के पास बेसिकली एक PEN account मतलब पर्सनल एजुकेशन नंबर होगा, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि बहुत सारे बच्चे जब पेरेंट्स की सर्विसेज या जॉब लोकेशन चेंज होती है, पेरेंट्स माइग्रेट होते हैं, तो उनके साथ बच्चों बच्चे भी माइग्रेट होते हैं, तो उनके स्कूल चेंज होते हैं, और जब स्कूल चेंज होते हैं तो हमें डॉक्यूमेंटेशन जो है वो ट्रांसफ़र करना होता है, जैसे कि टीसी हो गया, आपके मार्कशीट्स हो गए, बर्थ सर्टिफिकेट हो गया। तो कई बार कोई डॉक्यूमेंट कम होने के कारण माइग्रेशन में डिले होता है या सम टाइम कुछ ऐसी कंडीशन बन जाती है because of documentation कि स्टूडेंट को ड्रॉप आउट भी करना पड़ता है। तो ऐसी प्रॉब्लम फ्यूचर में ना आए, इसलिए हर एक व्यक्ति के पास, हर एक स्टूडेंट के पास पीएन पर्सनल एजुकेशन नंबर होगा जिसमें आपका सारा का सारा डेटा अवेलेबल होगा। ठीक है, तो PEN is a unique identification number assign to every student और इसे प्रोवाइड कौन करेगा? Union minister of education provide करेगा through the unified district information system for education plus से। ठीक है, इसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट और टीचर्स ऑलरेडी रजिस्टर हैं। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा इसका एजेंडा क्या है, simplify the process of student transition from one school to another in the new academic year. Done. Next, अब फाइनली ब्रह्मोस मिसाइल की डिलीवरी हमने कर दी है कहाँ पर? फिलीपींस में। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इंडियन एयरफोर्स का सी सेवनटीन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। इसकी मदद से ही हमने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को ट्रांसपोर्ट किया है कहाँ पर? फिलीपींस में। तो India has delivered the first batch of BrahMos supersonic cruise missile to the Philippines. Basically दोनों के बीच में ये जो एग्रीमेंट हुआ था वो जनवरी 2022 में हुआ था और इसके अंदर जो एग्रीमेंट की डील थी वो 375 मिलियन डॉलर की डील आपको देखने को मिल जाएगी। और रिसेंटली इंडियन एयरफोर्स के सी सेवनटीन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट से इनको भेज दिया गया है फिलीपींस में। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे इसमें हमने कुछ इक्विपमेंट्स भी भेजे हैं और लॉन्चर्स भी भेजे हैं। ये हमारा पहला एक्सपोर्ट ऑर्डर है ब्रह्मोस मिसाइल का और ब्रह्मोस मिसाइल जॉइंटली डेवलप की गई है रशिया और इंडिया के द्वारा और एक सुपरसोनिक मिसाइल है, मतलब इसकी स्पीड 2.8 मैक है जो कि 3 टाइम्स ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड के। और यहाँ पे defence मिनिस्ट्री का अपना एक बजट भी है, मतलब एक्सपोर्ट का टारगेट भी है 35,000 करोड़ रुपीस हम 2024 में एक्सपोर्ट करेंगे अपने defence प्रोडक्ट्स को। डन। नेक्स्ट है इरडा, मतलब Indian renewable energy development agency limited. IRDA ने अपना एक न्यू ऑफिस ओपन किया है कहाँ पर? गिफ्ट सिटी गुजरात में। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर आपको renewable energy and hydrogen, green hydrogen के अंदर कुछ काम करने हैं, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करनी है, तो आपको फॉरेन करेंसी में यहाँ से डेट या लोन प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे फॉरेन इन्वेस्टर भी आएंगे और यहाँ पे फॉरेन करेंसी यहाँ से उधार लेके वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करेंगे, जो, जो कि आपके ग्रीन हाइड्रोजन या रिन्यूएबल एनर्जी प्रोडक्ट होंगे। इसलिए ये इनिशिएटिव लिया गया है। ठीक है, तो Indian renewable energy development agency limited has opened an office in the GIFT City Gandhinagar. कहाँ पे ओपन किया है? गांधीनगर गिफ्ट सिटी में, which will specialize in providing debt option denominated in the foreign currency. तो फॉरेन करेंसी में आपको डेट मिल जाएगा और इसका इस्तेमाल ग्रीन हाइड्रोजन और रिन्यूएबल एनर्जी मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट में किया जाएगा। ऐसा हमें इरडा के जो चेयरमैन है श्री प्रदीप कुमार दास, उन्होंने इंफॉर्मेशन दी है, क्योंकि हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक टारगेट है कि जो हमारा ग्रीन हाइड्रोजन है उसका प्रोडक्शन हमें 5 मिलियन 5 million metric ton per annum करना है। कब तक? 2030 तक। तो इस डायरेक्शन में काम करने की जरूरत है। चलिए अब यहाँ पे हम तीन कंपनीज के बारे में बात करेंगे। पहली कंपनी है एयरटेल। एयरटेल आप सभी को पता है, भारतीय एयरटेल इंडियन कंपनी है, हमारे देश का एक लार्जेस्ट टेलीकॉम प्रोवाइडर है और इन्होंने अपना श्रीलंका का बिजनेस 2009 में सेटअप किया गया था। मतलब इंडिया से इन्होंने अपनी सर्विसेज को एक्सपांड किया था श्रीलंका कब? 2009 में। और अब एयरटेल ने डिसाइड किया है कि अपने पूरे के पूरे जो नेटवर्क है, अपना जो पूरा बिजनेस है, उसको हैंड ओवर कर देगा किसको? डायलॉग को। तो श्रीलंका का जो भारतीय एयरटेल का बिजनेस है वो 100% ट्रांसफर किसको हो जाएगा? डायलॉग को हो जाएगा। तो डायलॉग क्या है? तो डायलॉग श्रीलंका का लार्जेस्ट टेलीकॉम प्रोवाइडर है, लेकिन डायलॉग एक सब्सिडरी है, एक सहायक संधि, सहायक कंपनी है। किसकी है? तो ये कंपनी है आपकी मलेशिया का एक ग्रुप है जिसका नाम है एक्सिटा ग्रुप, इसकी ही सहायक कंपनी है। तो यहाँ पर ये हो गया आपकी इंडिया की बात, ये श्रीलंका की बात और ये मलेशिया की बात। तो तीनों कंट्री का इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो भारतीय एयरटेल ने अपना पूरा का पूरा बिजनेस जो श्रीलंका में था उसको हैंड ओवर कर दिया है किसे? डायलॉग को। डन इतनी चीजें। नेक्स्ट अब बात करते हैं RuPay launch link it forget it campaign. तो सबसे पहली बात, link it forget it campaign किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है रुपे ने with the collaboration of NPCI, National Payment Corporation of India के साथ मिलकर इस कैंपेन को लॉन्च किया है, लिंक इट फॉरगेट इट। ये कैंपेन कहाँ पे लॉन्च किया गया है? तो जो अभी आईपीएल चल रहा है, आईपीएल 2024 में ही इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है। मकसद क्या है कि आपको अब क्रेडिट कार्ड को फिजिकली कैरी करने की जरूरत नहीं होगी, आप अपने बैंक अकाउंट को, मतलब अपने क्रेडिट कार्ड को यूपीआई से लिंक करा सकते हैं और यूपीआई से अब आप पेमेंट कर पाएंगे। तो इसलिए ये कोलेब्रेशन किया गया और इसलिए इस कैंपेन को रन किया जा रहा है। तो RuPay in the collaboration with NPCI introduce the link it forget it campaign during the Indian Premier League 2024। This initiative aim to showcase the seamless integration of the RuPay credit card with the UPI. ये कॉन्सेप्ट किसका है? तो ये डीडीबी मुद्रा ग्रुप का है। अब इस कैंपेन को रन करने के लिए एक फेस की जरूरत है ना, तो फेस कौन है इसके? शंकर महादेवन आपको देखने को मिल जाएंगे। ओके, चलिए अब बात करते हैं एस एंड पी ग्लोबल। तो एस एंड पी ग्लोबल ने टॉप 50 बैंक्स असेट के मामले में, जिनके पास सबसे ज्यादा असेट है, तो टॉप 50 बैंक की लिस्ट पब्लिश की है। वो भी बैंक कहाँ के हैं? एशिया पैसिफिक एरिया के आपको ये बैंक्स देखने को मिलेंगे। तो इस टॉप 50 में आपको तीन बैंक्स देखने को मिलेंगे जो इंडियन बैंक है, एसबीआई, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक। एसबीआई बैंक की जो रैंकिंग है वो है 20 पोजीशन पे, ठीक है। एचडीएफसी बैंक 33 पोजीशन पे है और आईसीआईसीआई बैंक 48 रैंकिंग पे आपको मिल जाएगा। क्लियर? तो according to the report by the S and P Global Market Intelligence, 3 Indian lender इस लिस्ट में इंक्लूड हुए हैं top 50 bank by the asset in the Asia Pacific region. वो तीनों bank State Bank of India, IDFC bank, sorry H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक आपको देखने को मिल जाएंगे। टॉप पर कौन चल रहा है? तो सबसे ज़्यादा जो डोमिनेशन है एशिया पैसिफिक एरिया में बैंकिंग सेक्टर में वो चाइना का है। टॉप टेन में से सिक्स बैंक्स आपको चाइना के देखने को मिलेंगे और टॉप थ्री बैंक भी चाइना के हैं। तो फर्स्ट नंबर पे है industrial and commercial bank of China limited, second number पे आप देखेंगे agriculture bank of China limited and third number पे है China construction bank. Done. Next है लक्ष्मणा तीर्थ रिवर। तो लक्ष्मणा तीर्थ रिवर सूख गई है, ठीक है, ड्रॉट की कंडीशन बन चुकी है, इंटेंस हीट के कारण, बहुत अधिक गर्मी पड़ने के कारण ये नदी कंप्लीटली सूख चुकी है। और आप लोग अभी क्राइसिस सुन रहे होंगे ना कि बैंगलोर में वाटर क्राइसिस है, तो वाटर क्राइसिस होने का एक वजह ये भी है कि एक तो रेनफॉल का कम होना, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ना, नदियों का सूख जाना और वाटर का कंजप्शन भी ज़्यादा होना। और कावेरी रिवर डिस्प्यूट तो सभी को पता है कि कर्नाटका एंड तमिलनाडु के बीच में ये कैसा डिस्प्यूट है। तो ये कुछ रीज़न है जिसके कारण आपको बैंगलोर के एरिया में अभी क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो लक्ष्मणा रिवर थी ना, ये लक्ष्मणा तीर्थ रिवर, ये सहायक नदी थी, ये ट्रिब्यूटरी थी कावेरी नदी की। जब ये सूख गई है तो कावेरी नदी में पानी तो कम होगा ही होगा, ठीक है। अभी जो लक्ष्मणा तीर्थ रिवर है ये Coorg district, Brahmagiri hills Coorg district से ओरिजिनेट होती थी और जाकर कावेरी नदी में मिल जाती थी। कावेरी नदी को इसने कृष्णा राजा सागर लेक के पास ज्वाइन करने का काम किया था। इस पे आपको कई सारे फॉल्स भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि लक्ष्मण लक्ष्मण तीर्थ फॉल या इसे हम उरुपी फॉल के नाम से भी जानते हैं। डन। अगर हम कावेरी नदी के बारे में बात करें तो ये कर्नाटका में फ्लो होती है, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से कुर्ग डिस्ट्रिक्ट से निकलती है, वेस्टर्न घाट हिल से। बेसिन अगर बात करें कौन कौन से राज्यों में इसका इनफ्लो है तो आंसर है तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला और पुदुचेरी में। अब कई सारी सहायक नदियां आपको कावेरी की देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि हारंगी, हेमावती, अमरावती, इसके अलावा अर्कावती, भवानी, कवीन, कवानी, ये सभी नदियां जो हैं वो किसकी, कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए अब एक टर्म मैं आपको सिखाती हूँ which is GPS, GPS spoofing या स्पूफिंग इसको हम बोल सकते हैं। अब ये क्या है, मान लेते हैं कि कोई एक बहुत पावरफुल कंट्री है, वो इतनी पावरफुल है कि जीपीएस के डेटा को वो यहाँ पर डिस्ट्रैक्ट कर सकती है। तो मैं चाहती हूँ कि मुझे कोई लोकेशन का पता लगा लगाना है, तो मैं किसकी मदद लूँगी, जीपीएस का मदद लूँगी। लेकिन ये जो कंट्री है वो बहुत पावरफुल है, तो उसने क्या किया, एक फेक सिग्नल जनरेट किया और बहुत स्ट्रॉन्ग सिग्नल, बहुत पावरफुल सिस्टम से जनरेट किया और जो ओरिजिनल सिग्नल है ना उसको वीक कर दिया और यहाँ पे गलत सिग्नल रिसीव करा दिया, मतलब फेक सिग्नल मुझे रिसीव करा दिया। तो उससे क्या होगा, मुझे गलत इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। जनरली जो बड़े बड़े आतंकवादी हैं, टेररिस्ट हैं, वो अपनी आइडेंटिटी हाइड करने के लिए भी इस तरीके की टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें या तो वो जीपीएस सिग्नल को जैम कर देते हैं या एक फेक जीपीएस सिग्नल को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हैं जो कि ओरिजिनल सिग्नल को वीक कर देता है। इससे क्या होता है, ओरिजिनल जो एरिया है या लोकेशन है वो आइडेंटिफाई नहीं हो पाती। तो इसको ही हम जीपीएस स्पूफिंग के नाम से जानते हैं। तो इजराइल के लोगों ने रिपोर्ट किया है कि इजराइल इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल रिसेंटली कर रहा है, जिससे ईरान ईरान को एक्चुअली लोकेशन इजराइल की जो भी एरियाज हैं उसकी लोकेशन आइडेंटिफाई ना हो सके और ईरान डायरेक्टली मिसाइल को लॉन्च ना कर पाए, उनको अपनी प्लानिंग करने में दिक्कत का सामना करना पड़े, क्योंकि कुछ समय पहले ही ईरान ने 300 ड्रोन एंड मिसाइल को लॉन्च किया था इसराइल के ऊपर। ठीक है, तो Israel use GPS jamming to confuse Iran missile targeting team ahead of Iran direct attack on the Israel. Same इस तरीके की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल 1999 में कारगिल बैटल में, कारगिल के युद्ध में यूएसए ने किया था। और यही एक रीजन है क्योंकि इसने भारत के जो जीपीएस सिग्नल है ना उसकी क्वालिटी को डिग्रेड करने का काम किया था, जिससे हमारे जो मिलिट्री ऑपरेशंस हैं वो हिंडर हो जाए, वो डिस्टर्ब हो जाए। यही एक रीजन है जिसके कारण भारत को यहाँ पर एक रीजन मिला कि हमें अपना खुद का एक नेविगेशन सिस्टम होना चाहिए, इसलिए भारत ने नाविक को तैयार करने का काम किया है। ठीक है, क्योंकि रिसेंट में जो इंसिडेंट हुए हैं तो इसराइल के लोकल्स ने बताया है कि वो जीपीएस में उनकी जो लोकेशन है, किसी की लोकेशन बेरूत में, किसी की लोकेशन इजिप्ट में शो हो रही है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है जिससे ईरान की मिसाइल के जो टारगेट्स हैं उनको बेसिकली कंफ्यूज किया जा सके। तो I think आपको समझ में आ गया होगा कि ये टेक्नोलॉजी क्या होती है और कितनी डेंजरस भी हो सकती है, राइट। नेक्स्ट है आर्टेमिस अकॉर्ड। तो रिसेंटली दो न्यू कंट्रीज ने इस अकॉर्ड पे सिग्नेचर किए हैं। 2023 में इंडिया ने भी आर्टेमिस अकॉर्ड को साइन किया था, मतलब इंडिया भी इसका पार्ट है। अब ये अकॉर्ड क्या कहता है, तो आर्टेमिस जो मिशन है ये किसका मिशन है, नासा का मिशन है। और नासा यहाँ पर अपने मिशन को लॉन्च करेगी जिसमें मून के सरफेस पे लोगों को भेजा जाएगा और रिटर्न लाया जाएगा। ठीक है, अभी आर्टेमिस अकॉर्ड क्या कहता है कि हम पीसफुली एक अंडरस्टैंडिंग के साथ, एक कॉर्पोरेशन के साथ किस तरीके से स्पेस को एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर टोटल मेंबर नेशन अब हो चुके हैं 39, क्योंकि रिसेंटली दो नई कंट्रीज ने ज्वाइन किया है। नाम है स्वीडन एंड स्लोवेनिया। तो Sweden and Slovenia become the thirty eighth and thirty ninth country respectively to sign the Artemis record. ठीक है, ये बेसिकली अकॉर्ड जो है एक सेट ऑफ प्रिंसिपल या गाइडलाइंस है जो कि हमें बताता है हमें किस तरीके से स्पेस को एक्सप्लोर करना है, और ये कोई लीगली बाइंडिंग नहीं है कि हर एक कंट्री को इसे ज्वाइन करना है। अगर आप चाहो तो मना भी कर सकते हो, नहीं करना भाई ज्वाइन। ठीक है, डन इतनी चीज़ें। अब सिमिलर जैसे कि 1967 में एक आउटर स्पेस ट्रिटी हुई थी ना, उसी का एक एडवांस वर्जन आप बोल सकते हैं कि आउटर स्पेस को हमें कैसे इस्तेमाल करना है। 39 मेंबर है, इंडिया ने 2023 में ज्वाइन किया था, रशिया और चाइना इस अकॉर्ड का पार्ट नहीं है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है वासुकी इंडिकस। ऐसा बोला जाता है कि वासुकी की जो साइज है वो एन-, एनाकोंडा की साइज से भी काफ़ी ज़्यादा है। जब इंडिया अफ्रीका के साथ कनेक्टेड था, मतलब इंडिया ऊपर जाके यूरेशियन प्लेट से नहीं टकराया था उस समय, मतलब four से, forty seven million year ago, forty seven million year ago ये वासुकी इंडिकस पाया जाता था। तो रिसेंटली आईआईटी रुड़की, आईआईटी रुड़की के रिसर्चर्स ने एक रिपोर्ट की है और डिस्कवर किया है फॉसिल्स को। ये जो लार्जेस्ट स्नैक है इसके फॉसिल्स को बेसिकली आइडेंटिफाई किया है कहाँ पे, कच्छ गुजरात में, इसलिए ये पूरी घटना न्यूज़ में आपको देखने को मिल रही है। डन। चलिए अब बात करते हैं कुछ एमसीक्यू के बारे में और कुछ नए क्वेश्चंस को भी हम सीखेंगे। पहला है Clean Max has partnered with which company to accelerate the adoption of renewable energy solution? तो क्लीन मैक्स ने रिसेंटली एप्पल के साथ पार्टनरशिप की है और ये लोग 14.4 मेगावाट की एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस करेंगे। Option B is the right answer. इस न्यूज़ को हमने पहले ही डिस्कस किया है। नेक्स्ट है, वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिसने वीमेन्स वर्ल्ड बैंकिंग के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया, एक एमओयू साइन किया है with Jeevika Bihar state rural livelihood mission and UMED Maharashtra state rural livelihood mission to extend the Prayas scheme. Prayas scheme को एक्सटेंड करने के लिए वीमेन्स वर्ल्ड बैंकिंग ने एग्रीमेंट साइन किसके साथ किया है, तो सिडबी के साथ एग्रीमेंट साइन किया है। ठीक है, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, where did IRDA has open an office to focus and providing debt option in the foreign currency. तो इरडा ने अपना एक ऑफिस ओपन किया है कहाँ पर, गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात में। Recently which Indian company has become the third largest producer of silver? तो आज ही हमने देखा है, आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान जिंक बन गई है। Option D is the right answer. Recently किस आईआईटी और आर्म फोर्स मेडिकल सर्विस के बीच में पार्टनरशिप हुई है मिलिट्री हेल्थ सर्विसेज को और भी ज़्यादा एडवांस करने के लिए, टेक्नोलॉजी को एडवांस करने के लिए? तो आंसर है आईआईटी कानपुर। ये सारी न्यूज़ हम पहले पढ़ चुके हैं। अगर आपने प्रीवियस क्लासेस current affairs की नहीं देखी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि प्रीवियस क्लासेस देखो, तभी आप थोड़ा सा लिंक बिठा पाओगे नई क्लासेस के साथ। ठीक है, Dalip Singh recently passed away at the age of 103। कौन थे ये? तो ये इंडिया के ओल्डेस्ट एयरफोर्स पायलट आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, where was the new species of clouded tiger cat. ये देखो, ये क्लाउडेड आपको टाइगर कैट दिखने को मिल रही है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है लेपर्ड्स पार्डिनोइडस। कहाँ पर पाया गया? तो इसको देखा गया है ब्राजील के रेन फॉरेस्ट में, ब्राजील के जंगलों में इस नई स्पीसीज की डिस्कवरी की गई है। ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, रिसेंटली नलिन प्रभात, इन्हें किस ग्रुप का, किस ऑर्गेनाइजेशन का न्यू डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया है? तो आंसर हो जाएगा NSG. Option B is the right answer.
Which Indian state topped in the electronic goods export? यहाँ पर देखिएगा पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा इंडियन स्टेट है जिसने सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने का काम किया है, कितना? 9.56 बिलियन डॉलर का। तो यहाँ पे टॉप कौन कर रहा है? तो तमिलनाडु यहाँ पे टॉप पर है। तमिलनाडु के बाद कर्नाटका, देन आपको यूपी उत्तर प्रदेश देखने को मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट के मामले में। वर्ल्ड लीवर डे रिसेंटली हमने नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को सेलिब्रेट किया था। इसकी थीम क्या थी? तो थीम है keep your liver healthy and disease free. Easy है, याद हो जाएगा। Lakshman Tirth river recently seen in the news is a tributary of which river? किस नदी की सहायक नदी है? तो हमने देखा ये कावेरी की सहायक नदी है जो कि ब्रह्मगिरी हिल से कर्नाटका से निकलती है, कुर्ग डिस्ट्रिक्ट से। नेक्स्ट है what is the GPS spoofing recently seen in the news? तो जीपीएस स्पूफिंग या फिर पूफिंग जो रिसेंटली न्यूज में देखी गई है, क्या है ये? तो बेसिकली इसमें क्या करते हैं, जो जीपीएस सिग्नल है उनकी जगह पे फॉल्स सिग्नल को जनरेट किया जाता है, राइट। तो manipulating GPS receiver with false signal. Okay, option C is the right answer and this is question of the day. Recently thirteenth European girls mathematical olympiad conclude हुआ है। आपको बताना है इंडिया को कितने मेडल मिले हैं, जितने भी मेडल मिले हैं उनमें से गोल्ड कितने हैं, सिल्वर कितने हैं और ब्रॉन्ज कितने हैं, ये भी आप मेंशन ज़रूर कीजिएगा। सो, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ नए current affairs के साथ। तब तक अपना ध्यान रखेंगे और जाते जाते लिंक को शेयर ज़रूर करके जाएंगे। So take care and bye bye.